अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं।
पूज्य पिताजी एवं माताजी श्री बाबूलाल जी जैन एडवोकेट एवं श्रीमती विद्या जैन की पुण्य स्मृति में संजय जैन, सविता जैन, सोहिल जैन, अपूर्वा जैन, स्वप्निल जैन व रेयांश जैन। फर्म पारस महल ज्वेलर्स, विदिशा।
तीन भुवन में सार, वीतराग विज्ञानता, शिव स्वरूप शिव कार, नमहु त्रियोग संहारी के, नमहु त्रियोग संहार है। छह डाला नामक ग्रंथ है और आज हम इस कथा को संपन्न करने जा रहे हैं। यह कथा पूरी होने जा रही है। आप साइलेंट रहेंगे थोड़ा सा। पूरी पूरी जो कथा आज यहाँ संपन्न हो रही है और इस कथा में दौलत राम जी ने अंत तक पहुँचा दिया और अब आज यहाँ अंतिम सीख दे रहे हैं। छठी ढाल के अंत में अंतिम सीख है, अंतिम बात है। ये क्या कह रहे हैं यहाँ दौलत राम जी साहब? कल तक जो बात कही थी, कल भी बात बड़ी मार्मिक थी और ये कह दिया था उत्तम सुख की प्राप्ति की है और जब तक रोग और बुढ़ापा नहीं आ जाए तब तक ये जीव तुम्हें आत्म कल्याण में लग जाना चाहिए। जब लोन रोग जरा गहे तब लो झटित निज हित करो। हे जीव, जब तक तुझे किसी प्रकार का कोई रोग या किसी प्रकार का कोई बुढ़ापा आकर के न घेर लेवे तब तक तुझे आत्म कल्याण लेना चाहिए, मोक्ष पथ पर कदम रख लेने चाहिए। जीवन बीत चला, मोक्ष पथ में कदम रख ले, जीवन बीत चला।
और स्वानुभूति प्राप्त करना चेतन की एक कला। इसलिए हे जीवों, यदि आपको ऐसा लगता है कि ये मनुष्य जीवन के दुर्लभ क्षण प्रतिक्षण बीत रहे हैं, तो आपको कुछ ना कुछ तो सोचना ही चाहिए। हमें मालूम है जब सामने बैठ कर के आप तत्व की चर्चा सुनते हैं तब तो आपके परिणाम बहुत भीगते हैं, लेकिन जैसे ही ये चर्चा संपन्न होती है दूसरे दिन आते आते तो ऐसे आते हैं जैसे सब खाली हो गया हो, कुछ नहीं है। माने इतना राग रंग में, इतना हमारे घर गृहस्थी और इन जंजालों में इतना उलझे रहते हैं कि 23 घंटे हमारे को फुर्सत ही नहीं मिलती कुछ भी विचार करने की, या विचार करने के लिए कह रहे हैं। तो इमी जानी आलस हानि साहस ठानी यह सिख आदरो, और जब लोन रोग जरा गहे तब लो झटिति निज हित करो। जब तक रोग नहीं आ जाए, बुढ़ा बुझने न लग जाए, उससे पहले पहले, अभी तो चल रहे हैं ना सब, हाथ पांव चल रहे हैं, आंखें काम कर रही है, कान बराबर काम कर रहे हैं, इंद्रियां स्वस्थ है, अच्छे से बोल रहे हैं, चल रहे हैं, सब ठीक ठाक चल रहा है, सब बराबर, कोई तकलीफ तो नहीं है, सुनाई दे रहा है ना? हाँ, अरे बराबर, क्या बात कर रहे हो, आंखें हाँ बिल्कुल, आंखें कोई खराब थोड़ी ना है हमारी, कान खराब नहीं है, आंखें खराब नहीं है, इतने हट्टे कट्टे हैं, सारा घर का काम करते हैं, उठते बैठते हैं, चलते फिरते हैं, सब बराबर चल रहा है। लेकिन दौलत राम जी कह रहे हैं ये चलती फिरती दशा में ही अपना काम कर लो, क्योंकि क्या पता कब चलना फिरना बंद हो जाए। और जब चलना फिरना बंद हो जाएगा फिर आप कितना भी प्रयत्न करो, आपका उपयोग शरीर शरीर की तरफ ज्यादा लगेगा। इसलिए सावधानी की बात है, यहाँ सावधान कर रहे हैं दौलत राम जी। ये सारी चर्चा कल अंतिम उपदेश इन्होंने दे दिया था और आज फिर कुछ अंतिम सीख दे रहे हैं। 15 नंबर का ये छंद है, देखिए बोलते हैं हम लोग। यह राग आग दहे सदा ताते समामृत से ये, चिर भजे विषय कषाय अब तो त्याग निज पद बेये। कहा रचो पर पद में न तेरो पद यहे क्यों दुख सहे, अब दौल हो सुखी स्वपद रचि दाव मत चूको। ओहो, क्या कह रहे हैं क्या?
दौलत राम जी संबोधन कर, अंतिम सीख है, अंतिम सीख। और अंत में कह रहे हैं दाव मत चूको। अंतिम दाव के मौका लगाए, ये दाव ऐसा है कि ये निकल गया ना तो फिर नहीं मिलेगा मौका, इसलिए अंतिम दाव का चर्चा कहां से शुरू की? यह राग आग है सदा। ये राग आग है, राग को आग कहा है, द्वेष को नहीं कहा। सुबह अपनी चर्चा चली थी क्रोध रूपी अग्नि के संदर्भ में। क्रोध रूपी अग्नि जल रही है, क्रोध रूपी अग्नि जल रही है। अरे क्रोध रूपी अग्नि की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ, यहाँ तो राग रूपी अग्नि की बात कर रहे हैं। सारी दुनिया ये कहती हुई नजर आएगी, प्रेम से रहो, प्रेम से रहो, लड़ो झगड़ो मत, लड़ाई झगड़ा मत करो। सारी दुनिया ये कहती है लड़ाई झगड़ा मत करो, लेकिन हमारी जिनवाणी माँ ये कहती है प्रेम से रहो। इसका मतलब यह है द्वेष, कषाय, क्रोध और विकार को आमंत्रण। ये राग आग है, ये राग बहुत खतरनाक है। सारे दुखों की जननी जिनागम में राग को कहा गया है। हमारे भगवान वीत रागी हैं, वीत द्वेषी नहीं, वीत क्रोधी नहीं। यद्यपि क्रोध द्वेष सब बीत गए हैं, लेकिन हम तो उनका वीतरागी है ना। भगवान को वीतरागी क्यों कहा, वीत द्वेषी क्यों नहीं कहा? क्या भगवान के अंदर से राग ही बीत गया है? क्या द्वेष नहीं बीता है उनके अंदर से? द्वेष भी बीत गया। क्या कषाएं नहीं बीती है? कि कषाएं भी बीत गई। तो फिर वीतरागी क्यों कहा? कि द्वेष दुनिया का कोई आदमी करना नहीं चाहता, घमंड करना किसी को अच्छा नहीं लगता और दुनिया में घमंडी को अच्छा नहीं माना जाता। गुस्सा करने वाले के ऊपर हर व्यक्ति उंगली उठाता हुआ देखता है, इतना तीव्र कषाई है। सच सच बतलाओ, अपने दिल पे हाथ रख करके कहना, मैं यदि अभी आपसे पूछूं आपको कौन कौन से व्यक्ति तीव्र कषाई दिखते हैं, तो आपकी निगाह में सिर्फ वे ही चेहरे आएंगे जिनका गुस्सा बहुत तेज हुआ। क्या गुस्सा ही कषाय है? क्या मान कषाय नहीं? क्या मायाचारी व्यक्ति तीव्र कषाई नहीं हो सकता? क्या लोभी व्यक्ति तीव्र कषाई नहीं है? तो दौलत राम जी ये कहना चाह रहे हैं, जिनागम ये कह रहा है, जिनवाणी ये कह रही है, हम भगवान को वीत द्वेषी, वीत क्रोधी, वीत मानी, वीत घमंडी ऐसा कहते हैं, कोई दम नहीं था, दुनिया में कोई नहीं चाहता है। लेकिन जहां राग का प्रसंग आता है, जहां प्रेम का प्रसंग आता है, वहां हर व्यक्ति ये कहता है, सारी दुनिया जैन अजैन हिंदू मुसलमान सब ये कहते हैं शांति शांति, प्रेम से रहो भाई साहब, भाई साहब झगड़ा नहीं। अरे यार क्या प्रेम से रहते हैं भाई साहब, उनके घर में देखो आप, इतना बड़ा परिवार हो गया। अभी हम कहाँ थे? बड़नगर।
50-50 लोगों का परिवार, 70-70 लोगों का परिवार, और एक किचन में खाना बनता है, संयुक्त परिवार। 70 लोग एक किचन के अंदर खाना खाने वाले, 70 लोग। कल्पना करो आप कैसे। और लोग तारीफ करते हैं, क्या गजब परिवार है, कितना गजब परिवार है इनका, बहुत ही गजब। क्यों? सब प्रेम से रहते हैं। प्रेम से रहो, प्रेम से रहो, प्रेम से रहो। अरे भाई साहब प्रेम से रहो, ये प्रेम सबसे ज्यादा खतरनाक है, ये राग सबसे ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि सारे द्वेष के पीछे, सारे क्रोध के पीछे, सारे झगड़ों के पीछे यदि कोई दिखाई देता है तो जिनवाणी कह रही है राग राग राग। ये राग आग है, अंदर में जलती रहती है, सुलगती रहती है अंदर में। ये राग से पीड़ित है व्यक्ति। जहां राग की पूर्ति नहीं होती वहां द्वेष खड़ा हो जाता है अपने आप ही। द्वेष के पीछे राग छिपा बैठा है। राग नहीं होगा तो द्वेष नहीं होगा। इतिहास इस बात का गवाह है कि आज तक जितने, ये हिल रहा है क्या, कौन कोई हिला तो नहीं रहा है?
नहीं, वो आप पे
है नहीं हिल रहा था ये इसलिए। इतिहास इस बात का गवाह है कि आज तक जितने भी युद्ध हुए हैं वे सारे के सारे युद्ध जर, जोरू और जमीन के पीछे हुए हैं, है ना। जर, जोरू, जमीन, इन तीन के पीछे सारे झगड़े होते हैं। देख लो आप, जितनी आपको फिल्म स्टोरियां दिखेगी सब में ऐसा ही दिखेगा। इतिहास उठा करके देखो, वहां ऐसा ही मिलेगा। जर माने क्या होता है? जर माने होता है धन, पैसा। पैसे के पीछे सारे झगड़े हैं। हत्याएं हो जाती है, लूट लेता है, हत्या करके चले जाता है। लुटेरे नौकर थे, सर्वेंट थे, हत्या करके चले गया, बूढ़े घर वालों को मार करके और सारा धन लूट करके ले गया। क्यों की ये हत्याएं? जर, जोरू, स्त्री और जमीन। राम रावण का जो युद्ध हुआ था, रामायण का युद्ध, वो किसके लिए हुआ था? जोरू के लिए हुआ था। और महाभारत का जो युद्ध हुआ वो किसके लिए हुआ? जमीन के लिए हुआ। अच्छा, ये जो तीन बातें कही है, इन तीनों बातों में क्या इन तीनों के प्रति द्वेष कारण है या राग कारण है? बताओ। रामचंद्र जी को तो अपनी पत्नी के प्रति राग था ही, वो तो चाहते थे अपनी पत्नी को, लेकिन रावण भी सीता से द्वेष नहीं करता था। रावण भी उसको अपनी पत्नी पटरानी बनाना चाहता था। समझ में आ रही है बात? माने दोनों ही तरफ राग था। कौरवों और पांडवों का जो जमीन के पीछे युद्ध हुआ, जमीन जिस युद्ध का कारण बनी, उन्होंने कहा कि क्या चाहिए, बोले नहीं देंगे तुम्हारे को राज्य। इन्होंने क्या डिमांड की कि कोई बात नहीं, पूरा राज्य मत दो, आधा राज्य मत दो, हमारे को रहने के लिए 5 गांव दे दो। 5 भाई हैं, अब 5 गांव तो चाहिए। अब कौन सी बहुत बड़ी डिमांड कर रहे हैं? मैं आपसे पूछता हूं, रहने के लिए 5 गांव चाहिए होते हैं कि 5 मकान? लेकिन 5 गांव, उनको 5 गांवों के प्रति राग था इसलिए उन्होंने मांगा, और उनको उन 5 गांवों के प्रति राग था इसलिए देना नहीं चाहते थे। महाभारत खड़ी हुई। जमीन के पीछे भी जब दो व्यक्तियों को राग होता है तो झगड़ा खड़ा हो जाता है। लड़की एक और चाहने वाले दो, देख लो आप कितनी फिल्म स्टोरियां बनती हुई दिखाई देगी आपको। एक लड़की और दो लड़के चाहने वाले, और बस सब झगड़े खड़े हो गए सारे, और पैसे के पीछे होता ही है। मेरा कहने का मतलब यह है, सारे फसाद की जड़ यदि कोई है तो वो है राग। राग से झगड़े खड़े होते हैं। जितना द्वेष होता है, मैं इस बात को बहुत प्रूव कर सकता हूं आप लोगों के सामने। आज नेट कम है क्या? नेट नहीं है शायद। माने सारे झगड़े, जितने दुनिया भर में झगड़े खड़े होते हैं, यदि उन सब झगड़ों के पीछे जाकर के यदि आप देखेंगे तो आपको एक बात नजर आएगी, वो है राग। द्वेष के पीछे भी, गुस्से के पीछे भी आपको किसके ऊपर ज्यादा गुस्सा आता है वैसा बतलाओ, जिसके प्रति राग ज्यादा होगा। ये है विधान, ऐसा नियम है। आपको जिसके प्रति राग ज्यादा होगा उसी के ऊपर गुस्सा ज्यादा आएगा, नाराजगी उसी के प्रति ज्यादा होती हुई दिखाई देगी। ये विधान प्रकृति का स्वरूप इसी तरह का है। सड़क चलते यदि कोई व्यक्ति आपको गाली दे देवे, कितने ही लोग दे देते हैं। जब आप चलते चलते किसी के टक्कर लगाते हुए चलते हैं, बाइक चलाते हुए, गाड़ी चलाते हुए, कहीं आपने ट्रैफिक में ले गए, कहीं कुछ ले गए, तो पीछे से कितने ही लोग गालियां, हे अकल नहीं है, कुछ भी उल्टा सीधा बोलेंगे तुम्हारे को, तुम्हें क्या फर्क पड़ता है भाई साहब? कुछ नहीं। और जहां दुनिया की तो छोड़ो, जब अपना ही बच्चा अपने को पलट करके जवाब देवे तो फिर कहो आप, फिर क्या हाल है? फिर कहता है मुझे यही दिन देखना बाकी रह गया है, यही दिन देखने के लिए। मतलब ये राग है सारा उसके पीछे, द्वेष के पीछे जो काम कर रहा है वो राग काम कर रहा है। जितने विवाद हैं उन सारे विवादों के पीछे यदि कोई काम कर रहा है तो उसका नाम है राग, राग, राग। इसलिए आग कहा है इसको। कौन सा राग बुरा है भाई साहब? अशुभ राग ही होगा। पत्नी बच्चों व्यापार के प्रति होने वाले राग को ही आग कहा होगा कि सुनो, दौलत राम जी ने जब इसमें बंटवारा नहीं किया तो तुम होते कौन हो बंटवारा करने वाले?
जब दौलत राम जी राग को आग कह रहे हैं तो तुम ये कैसे कह सकते हो? क्योंकि जब यहाँ राग को आग कहा गया तो मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, हम में से कितने साधर्मी ऐसे हैं जिन साधर्मियों को राग कहने पर देवशास्त्र गुरु के प्रति वाला राग ख्याल में आया होगा? बोलो, सोचो, सब लोग बैठे हो यहाँ, इतने 15 लोग तो मेरे सामने बैठे, बताओ इस लॉकडाउन के पीरियड में जब चारों तरफ सब बंद है, बोलो सोचो जरा, जब राग को आग कहा गया तो आपको यही तो आग लगाना कि बच्चों के प्रति वाला राग, पत्नी के प्रति वाला राग, दोस्तों के प्रति वाला राग, विषय कषाय के प्रति वाला राग, सब आग है साहब। सच में यार जंजाल है यार ये तो सब, ये अपनापन कर करके ये फंसता रहता है, उलझा रहता है ये। समझ में आ रही है बात? हमें ऐसे लगता है अरे भाई साहब ये बहुत खतरनाक है यार, ये तो यार जंजाल है यार, बच्चों के प्रति लगे रहो, इनके अंदर लगे रहो, उनको खिलाओ, उनको पिलाओ, तो दुनिया भर में उन्हीं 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 उनमें लगे रहते हैं, क्या जंजाल है यार। और कब तक? जब तक बड़े नहीं हो जाएं। और बड़े हो गए तब भी फ्री नहीं हो गए, इसलिए फ्री नहीं हो गए क्योंकि फिर उनके बच्चे भी तो अपनी जिम्मेदारी। बोलो, मैंने राग बढ़ता चला जाता है, राग बढ़ता चला जाता है। दो पाया था, दो पाए से चौपाया हो जाता है, चौपाए से छह पाया हो जाता है, छह पाए से आठ पाया हो जाता है। क्या है ये राग आग है। ये तो विषय कषाय वाले की बात हुई। अभी देवशास्त्र गुरु के प्रति वाला राग, नहीं नहीं साहब क्या बात कर रहे हो साहब, उस राग को तो आप बुरा नहीं कह सकते हो, कैसी बात कह रहे हो आप, क्या आखिर भक्ति को बुरा कैसे कह सकते हो? राग है, क्या ये प्रवचन सुनने का राग भी आग है? हाँ जी आग है, इसमें भी समता नहीं है, समता रस का पान नहीं है। तो फिर बंद करें आपका प्रवचन सुनना, आज से ही छोड़ दें कि छोड़ दो, अच्छी बात है। तो फिर क्यों सुनते हो ये बताओ ना, क्यों सुनाते हो? इसलिए सुनाते हैं कि ये बात समझ में आ जाए कि ये राग भी करने योग्य नहीं है, समता भाव ही करने योग्य है। राग द्वेष से रहित चैतन्य के शांत परिणाम को समता भाव कहते हैं। यह राग आग दहे, दहे मतलब जल रही है, अंदर में जल रही है बेटा राग। खेलने के प्रति, कूदने के प्रति, मस्ती करने की जो राग है, टीवी देखने की जो राग है, खेल खिलौने खेलने की जो राग है, घूमने फिरने का जो है, सब राग जल रही है अंदर में। राग को इच्छा भी कह सकते हो आप, तड़प भी कह सकते हो आप, निरंतर जलती रहती है। तांते, इसलिए क्या करें भाई साहब ये बतलाओ, तांते क्या करें? समामृत, समामृत से ही ये समता रूपी अमृत का सेवन कीजिए। समता रूपी जल के सिंचन से ये राग रूपी आग बुझेगी। आग बुझानी हो तो किसका उपयोग किया जाए?
जल का उपयोग करो, आग को बुझाना है तो राग रूपी आग जल रही है तो किसका सेवन करें? बोले राग की जलती हुई आग को बुझाने के लिए समता रूपी जल से सिंचन करो। समामृत, समता रूपी अमृत का सेवन कीजिए। कि क्यों सेवन करने के लिए कह रहे हो कि तुम्हें यदि तुम्हारा इतिहास हम पुनः बतलाएं एक लाइन में, तो कहते हैं चिर भजे विषय कषाय, चिर भजे विषय कषाय। चिर लंबे समय से, अनादि काल से आज तक विषय कषाय को भजता रहा, चिर भजे भोगता रहा, भुगतता रहा। किसको? विषयों को और कषायों को। कषायों की आग और कषायों की ज्वाला में जलता रहा। अंदर में क्रोध की अग्नि जल रही है, अंदर में द्वेष की अग्नि जल रही है, अंदर में विषय को भोगने की अग्नि तड़प जल रही है। ये कब बनेगा? लड्डू कब बनेंगे? खीर कब बनाओगे? मालपुए कब बनेंगे? समोसे कब बनेंगे? डोसे नहीं बोला मैंने। कब बनने वाले हैं? कब बनने वाले हैं? ये जो अंदर में जो चल रही है ना, ये ज्वाला चल रही है अंदर में। अब तो बना लो यार गोलगप्पे यार, हमारे तो फेवरेट है आज। कब बनाओगे यार? बना लो यार, बना लो यार, गोलगप्पे खाएंगे आज तो हम घर में बनाओ। कब बना रहे हो मम्मी? मम्मी बहुत दिन हो गए, बना लो। अब ये जो धारा चल रही है अंदर में, उस धारा के लिए कह रहे हैं, कमाने की जो धारा चलती है ना नॉन स्टॉप, उस धारा के लिए कह रहे हैं। विषय भोगों को पत्नी पुत्रादिक के साथ में खेलने की, भोगने की जो तमन्ना है तेरी, ये निरंतर चलती रहती है। अब तो त्याग, अब तो त्याग, कब तक लगा रहेगा इन सब चीजों में? ये राग आग दहे सदा ताते समामृत से ये, चिर भजे विषय कषाय। अब तो त्याग त्याग और निज पद वे ये, निज पद, विषय कषाय को त्याग और निज पद को जान। बेई का मतलब जानिए, अपने स्वरूप को जान भैया। अब तो छोड़ इन सब चीजों को, अपने आप को देख। जहां तू आनंद मान रहा है वहां आनंद नहीं है, वहां से दृष्टि हटाकर इधर देखेगा तो आनंद के झरने झरते दिखेंगे। जब निज ध्यान करेगा ना, आनंद के झरने झरते हुए नजर आएंगे, ये दिखेंगे। अंदर में है आनंद भाई, बाहर के संसार में कहीं भी शांति नहीं है, बाहर के संसार में कहीं भी सुख नहीं है, बाहर के संसार में कहीं भी चैन नहीं है। इसलिए चिर भजे विषय कषाय, अब तो त्याग निज पद वेये। अंतिम सीख दे रहे हैं, कहा रच्यो पर पद में न तेरो पद यही क्यों दुख सहे, अब दौल हो सुखी स्वपद रचि दावे मत चूको यहे। क्या कह रहे हैं?
कहाँ रचियो, कहाँ रचा हुआ है, कहाँ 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 मस्त हो रहा है यार, कौन सी जगह? आप कहते हो ना कभी कभी कहाँ कहाँ मस्त हो गए आप, फुर्सत ही नहीं है इनके पास। तो जब आप कहते हो ना फुर्सत नहीं है, तो उसका अर्थ यह है कि कहीं रचा हुआ है। फुर्सत नहीं है का मतलब क्या है? रचा पचा है कहीं ना कहीं। अब ये कह रहे हैं तू कहाँ रचा हुआ है ये तो बतला। बालपने में ज्ञान न लयो और तरुण समय तरुणी रत रयो, रचा रहा। वो उनका भजन है बहुत सुंदर, मांगीलाल जी कोलारस वालों का, रेल चली भाई रेल चली, हैं, दो पहियों की रेल चली, आगे कभी पीछे कभी पीछे कभी आगे कभी, दौड़ रही है गली गली रेल चली। बहुत सुंदर सुनाते हैं वो। उसमें पता है वो क्या कहते हैं? पहला स्टेशन बचपन, क्या, और उसमें सब खेल खिलौने, और फिर क्या हुआ जब वो खेल खिलौने छूट गए और फिर कोई एक और सवारी साथ में, उस साथी के संग इतना मस्त हुआ कि खेल खिलौने भूल गया। बहुत ही सुंदर भजन वो सुनाते हैं करके। सोनागिर जी रहते हैं पंडित जी, तो बड़ा गजब का। बोले वो तू कहाँ कहाँ, पहले उसमें मस्त हुआ, फिर इसमें मस्त हो गया, फिर थोड़ा सा और आगे बढ़ा तो व्यापार आदि में मस्त हो गया, कमाने धमाने में मस्त हो गया, फिर बच्चे पोतों में मस्त हो गया। बस तू कहीं ना कहीं पर पद में ही मस्त होता रहा। कह रहे कहाँ रचियो पर पद में न तेरो पद यही क्यों दुख सही। वो तेरा पद नहीं था, वो तेरा नहीं था, वो तेरी अवस्थाएं नहीं थी। कहाँ रचियो, क्यों रच रहा है उनमें पर पद में। अब ये पर पद के कई तरह के अर्थ किए जा सकते हैं। पर पद का अर्थ एक तो कर दिया हमने पर वस्तुएं, उनमें मस्त हो गया। और पद का अर्थ पोस्ट लगा लो आप। अभी कौन सा पद, पद बढ़ गया, आज बनी मैं जेठानी है, पद बढ़ गया आपका, आज तो मैं सास बन गई, क्या, आज तो पिता हो गए, आज तो मैं चाचा बन गया, तो ये पद बढ़ गया ना तुम्हारा, तो तू इस पद में मस्त हो गया है। अब अपना पद बढ़ जाता है, कभी चाचा जी हो जाता है, कभी दादाजी हो जाता है। अब तो मैं दादा बनने वाला हूँ, कितनी खुशी होती है बताओ मेरे को, दादा हो गया, नाना हो गया, ये पद बढ़ गया है।
समय सार में है ना।
अपद पद में मस्त है अंधे जगत के प्राणियों, अमृत चंद्राचार्य का कलश है तो समय सार का है। अपद पद में मस्त जगत के प्राणियों को उन्मत्त कहा है, अंधे कहा है जगत के प्राणियों को। ये सब ऐसा ही है हाल। पर पद में न तेरो पद, इनमें तेरा कोई पद नहीं है जिनके पीछे तू भागे जा रहा है।
ये यही क्यों दुख सहे, अब तू क्यों दुख सह रहा है, खाम खामे दुखी हो रहा है। जिस जगह पर तू दौड़ लगा रहा है भाई, ये अंधी दौड़ है, ये अंधी दौड़ है, तू कब तक दौड़ता जाएगा? थोड़ा और कमा लूं, थोड़ा और कमा लूं, थोड़ा और कमा लूं, कब तक दौड़ता रहेगा, कब तक दौड़ता रहेगा? जिस जगह पर तू दौड़ना चाहता है, जिस मंजिल को तू पाना चाहता है, उस मंजिल को न मालूम कितने ही लोग पा करके ठुकरा चुके हैं। फिर शांतिनाथ भगवान की चर्चा करेंगे कल प्रातः काल विशेष हम, माने शांतिनाथ भगवान के 3-3 कल्याणक है कल। हिंगोली वालों ने एक विशेष कार्यक्रम रखा है, सुबह 8:15 से 8:45 यहीं करेंगे चर्चा आप लोगों के बीच में, पौने आधे घंटे की। और मोक्ष मार्ग प्रकाशक तो चले गए। शांतिनाथ भगवान चक्रवर्ती थे, छोड़ छाड़ दिया उन्होंने सब, दीक्षा ले ली उन्होंने सब। चक्रवर्तित्व पद भी तेरा पद नहीं है, इंद्र पद भी तेरा पद नहीं है, क्या नरेंद्र पद भी तेरा पद नहीं है, अरे तीर्थंकर पद भी ये पुण्योदय से मिला हुआ पद है, तेरा निज पद नहीं है। कहाँ रचियो पर पद में, मैं तीर्थंकर बनूंगा, मैं तीर्थंकर बनूंगा। अरे कहाँ तीर्थंकर क्या करेगा? ये तीर्थंकर का पद भी असली पद नहीं है तेरा। असली पद कौन सा है? बोले निज पद, निज पद, अपना पद। उसके बिना आपको विश्राम नहीं मिलेगा, उसके बिना आपको शांति नहीं मिलेगी। क्या क्यों दुख सहे, दुख क्यों सहता है? इसलिए अंतिम अंतिम वाक्य, अब दौल होऊं सुखी। हे दौलत राम, हे दौलत राम क्या कह रहे हैं? अब दौल, दौल अपने आप का नाम लिया है, इसकी जगह क्या क्या नाम लगाना बोलो। अब संजीव होऊं सुखी, अब अजय होऊं सुखी, बोलो क्या क्या नाम लगाए इसके आगे? लगा अपना अपना नाम लगाओ। अब संजय होऊं सुखी, अब नीरज होऊं सुखी, बोलो लगाओ यहाँ क्या क्या नाम लगाने हैं आपको, अपना अपना नाम बोलो सब लगाओ अपना। अब प्रदीप भाई होऊं सुखी तो नहीं हो रहे हैं ऐसा। ये कह रहे हैं भाई सुनो, स्वपद रची और दाव मत चूको, ये चूकने लायक नहीं है, अंतिम मौका मिला है, ये मौका यदि चूक गए तो फिर तुम्हारे को चांस नहीं मिलेगा। हम तो जिस नगरी में यहाँ बैठे हुए हैं, ये नगरी किसकी नगरी कहलाती है? अजमेर, पृथ्वीराज चौहान की नगरी है। क्या मत चूको चौहान, खबर है आपको? मोहम्मद गौरी ने उसको कितनी बार हराया?
19 बार।
17 बार, 17 बार हराया मोहम्मद गौरी।
और वो मुस्लिम शासक था और ये हिंदू राजा पृथ्वीराज चौहान। एक बार उसने आक्रमण किया मोहम्मद गौरी ने, इसने हरा दिया, हरा करके बंदी बना लिया, फिर छोड़ दिया उसको, वापस चला गया। मोहम्मद गौरी ने दूसरी बार आक्रमण किया क्या, और फिर हरा दिया, बंदी बना लिया। तीसरी बार फिर आक्रमण किया, फिर बंदी बना लिया और फिर छोड़ दिया उसको। 17 बार उसको माफ किया, वो पैरों में गिड़गिड़ाया और वो छोड़ दिया उसको, फिर आक्रमण करने के लिए आ गया। 17 बार हारा। मैं भी वो कहानी नहीं सुनाना चाह रहा आपको, पूरी लंबी कहानी है और थोड़े से मजे लेकर के सुना था तो आपको शायद मजा थोड़ा सा विशेष आता। आप सोचो जरा, उसकी हिम्मत की भी दाद देनी पड़ेगी आपको। 18वीं बार फिर आ गए महाराज लड़ने के लिए। देखो तो उसकी देखो तो सही आप, 3 बार हमारे बच्चे यदि हार जाते हैं ना तो चौथी बार मुझे तो नहीं खेलना यार, मैं तो हार जाता हूँ, ये कितने हिम्मत हार जाते हैं। 17 बार युद्ध हारने के बाद 18वीं बार आ गया युद्ध लड़ने के लिए। पता है क्या हुआ? हिंदू राजा से युद्ध कर रहा था पृथ्वीराज चौहान से, अजमेर नगरी के शासक पृथ्वीराज चौहान गायें ले आया आगे। पृथ्वीराज चौहान ने मना कर दिया, कोई तीर नहीं चलाएगा, गाय हमारी माता है, हम तीर नहीं चलाएंगे। गायें छोड़ दी आगे, पीछे सेना पूरी उसकी और आगे गायें चल रही है, इसने तीर चलाए नहीं और बंदी बना लिया गया पृथ्वीराज चौहान को। क्या पृथ्वीराज चौहान को बंदी बना लिया गया। और फिर क्या हुआ, अब बंदी बना लिया और उसे ले गए वहां स्टेडियम में, चौगान में। अब वहां ले जाकर के सवा लगी थी चारों तरफ और बहुत उसको कहा, उसकी आंखें नोच ली गई, निकाल ली गई पृथ्वीराज चौहान की। तुझे अपनी तीरंदाजी के ऊपर बड़ा घमंड था, समझता क्या है तू अपने आप को? और साहब तो समझता क्या है अपने आप को। और वहां का जो अपने जो कवि थे, मैं भूल गया नाम, देखो क्या, तो उन्होंने कहा जाकर के उसके कान भरे कि महाराज कर लो एक, कोई बात तो नहीं, खड़ा कर दो इसको। समझता था, समझता क्या था ये, आंखें निकाल ली तुम्हें, कर क्या लेगा ये तुम्हारा, कुछ नहीं। और उस कवि ने जाकर के और उनको बतला दिया, वहां कविता पाठ किया, चारों तरफ पब्लिक बैठी हुई थी और मोहम्मद गौरी ऊपर बैठा हुआ था। पता है क्या कहा, सामने ले जाकर के खड़ा कर दिया उसको, आंखें निकालने के बाद और हाथ में धनुष बाण देने के बाद पृथ्वीराज चौहान को, और अपनी 4 लाइनें सुनाई उसने, कविता सुनाई उस कवि ने, वहां कविता पाठ किया और क्या बोला, 4 बांस 24 गज अंगुल अष्ट प्रमाण, और ताऊ पर सुल्तान है मत चूको चौहान। क्या ना बता दी पूरी, 4 बांस 24 गज और अंगुल अष्ट प्रमाण, और ताऊ पर सुल्तान है मत चूको चौहान।
नाम बता दी।
और पृथ्वीराज चौहान ने तीर चलाया और मोहम्मद गौरी वहां से धड़ाम से गिर करके नीचे पड़ गया, प्राणांत हो गए।
मत चूको चौहान, क्या ये बड़ी प्रसिद्ध है ये इतिहास में ये घटना पूरी। मत चूको चौहान, ऐसे ही कह रहे हैं दौलत राम जी, दाव मत चूको हे संजीव, दाव मत चूको। ये मौका मिला है, ये मनुष्य जन्म मिला है, ये जनवाणी मिली है, ये तत्व ज्ञान मिला है, ये जीवन खो देने के लिए नहीं है, नहीं है, नहीं है। हमारे तो जच गई भाई साहब ये बात दिमाग में, आपके कितनी जचती है ये आप समझो। हम तो प्रेरणा दे सकते हैं आपको, क्योंकि यदि कल मरण हो जाए तो आज तेरे परिणामों को लेकर के तू कहां जाएगा ये बता। जब ये गणित समझ में आ गई है कि जिंदगी लंबी नहीं है और कभी भी पूरी हो सकती है, तो ये जंजाल फंसने के लिए है क्या? क्यों नहीं आत्मकल्याण करें बतलाओ। हमें ये माल मिल गया है, आप जिस माल के पीछे भाग रहे हो, जिस चीज के पीछे भाग रहे हो, वो सच में आपकी नहीं है। और हमें जो माल मिल गया है ये माल तो अपना है ना। इस निधि को प्राप्त करके इसका उपभोग नहीं करें हम। ये खजाना हमारे को मिल गया है, ये कुंद कुंदाचार्य देव की विरासत हमारे को मिल गई है, ये टोडरमल जी विरासत छोड़ गए हैं हमारे लिए, बोलो। ये अमृत चंद्राचार्य दे गए हैं हमारे को, जयचंद जी छावड़ा दे गए हैं, ये गुरुदेव का माल हमारे को मिल गया है, बोलो। जब ये गुरुदेव का माल हमारे को मिल गया है तो अब हम इस माल को छोड़ करके ये जो अमृत जैसा माल है, ये तत्व ज्ञान, इसे छोड़कर वो जो धन वाली जो विष्ठा है उसकी तरफ दौड़ें कि वो तो कहेंगे ना समझे, फिर तो इसका मतलब तेरा दिमाग ठीक नहीं है। और क्या कहेंगे? असली माल मिल जाने के बावजूद भी तू इस माल को छोड़ करके इधर उधर दौड़ रहा है, भाग रहा है, इसका मतलब ये है तू समझ नहीं पा रहा है, निर्णय नहीं कर पा रहा है कि बात क्या है। हूं सुखी, अब दौलत राम जी कह रहे हैं हूं सुखी कैसे? स्वपद रची, अपना पद। अपना पद कौन सा है? तेरा पद तो भाई साहब सिद्ध पद है, वो तेरा पद है, वो शाश्वत पद है। बाहर के संसार में कहीं भी तेरा पद नहीं है। इसलिए अंदर में देख, अंदर अपने आत्मस्वरूप को देख और दाव मत चूक, चूके मत, लग जा तू तो बस हिम्मत करके उत्साह से दाव मत चूको। यह पूरा हो गया, चलें अपन आगे, है ना। चलो, तो ये अंतिम उपदेश जो दिया है ये सच में पुरुषार्थ प्रेरक है और घबराएं नहीं और लगे उत्साह से, दुर्लभ जीवन को समझें, मनुष्य जीवन की दुर्लभता को समझें, अपने मनुष्य जीवन के दुर्लभ क्षणों को हम कहीं भी बर्बाद न करें, सावधान रहें। देखिए 16 नंबर का अंतिम छंद करके अपन पूरा करते हैं 10-5 मिनट में।
एक नव वसु एक वर्ष की चीज शोक वैशाख, कर्यो तत्व उपदेश यह, लखी बुध जन की भाख, लखी बुध जन की भाख। लघुधी तथा प्रवाद ते,
शब्द अर्थ की भूल सुधी सुधार पढ़ो सदा। जो
जो चाहो भव कूल, जो पाओ भव कूल। क्या कह रहे हैं? रचना काल बतला रहे हैं, रचना का आधार बतला रहे हैं और इस ग्रंथ को संपन्न कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं? एक माने एक, नव माने नौ, एक नव, वसु और एक, एक नौ आठ और एक, एक नव वसु एक, एक नौ आठ और एक। तो क्या लगता है आपको? 1981 लगता होगा आपको, जबकि ऐसा नहीं है, 1981 नहीं है। ऐसा कहा जाता है अंका नाम वामतो गति। बहुत लोगों के नेट नहीं चल रहा है, लोगों के नहीं चल रहा है साहब, आपके चल रहा होगा, कुछ लोगों के चल रहा है, कुछ लोगों के नहीं चल रहा है। आपके भी नहीं चल रहा है? आपके चल रहा है, चलो कोई बात नहीं। एक नव वसु एक माने 1891, एक नव वसु एक, एक नौ आठ और एक।
धीरे
और अंका नाम वामतो गति, अंकों की जो गति होती है वो गति उल्टी चलती है। तो अंकों की गति उल्टी चलती है, इसका मतलब कहां से चलाना?
एक
1 8 9 1। तो अर्थ पता है क्या निकलेगा इसका? इसका अर्थ निकलेगा 1891। समझ में आई बात? 1981 नहीं, 1 9 8 1 इधर से चलाओ, 1 8 9 1, क्या 1981 हो जाएगा?
1800
नहीं तो 1891, संवत 1891। ये लिखने की तिथि लिख रहे हैं दौलत राम जी। संवत 1891 में ये छह डाला लिखी है उन्होंने, 1891 में। अभी क्या चल रहा है?
2020।
2020,
वो तो संबत तो 2096, 2076।
2076, संवत 2076 चल रहा है, और कब लिखी?
1891।
1891 में। इसका मतलब लगभग 187 190 साल पुरानी बात हो गई लगभग, आप मान लीजिए तो 200 कह सकते हो आप लगभग में राउंड फिगर में। 200 साल पहले दौलत राम जी 200 साल पहले और कोई भजन वजन लिखते रहे होंगे, अंतिम में ये लिखी उन्होंने, छह लिखी। तो तीज शुक्ल वैशाख, वैशाख शुक्ल तीज के दिन पूर्ण हुई। ये तो वर्ष लिखा है इन्होंने, संवत 1891 के वैशाख महीने की शुक्ल पक्ष की तीज तिथि के दिन करियो तत्व उपदेश यह। मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, दौलत राम जी यहां लिख रहे हैं फिर भी कह रहे हैं उपदेश उपदेश तत्व उपदेश। और कहा था पहले क्या कहा था? सुनो ताही सुनो भवि मन थिर आन, क्या तास भ्रमण की है बहु कथा, मैं कुछ कहूं कही मुनि यथा। सुनने सुनने की बात कह रहे हैं, सुनो ताही सुनो, ताही पढ़ो लिखो ना यार, तुम क्या कह रहे हो? मैं जो लिख रहा हूं उसके लिए तो ताही पढ़ो, वो कह रहे ताही सुनो।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं।
पूज्य पिताजी एवं माताजी श्री बाबूलाल जी जैन एडवोकेट एवं श्रीमती विद्या जैन की पुण्य स्मृति में संजय जैन, सविता जैन, सोहिल जैन, अपूर्वा जैन, स्वप्निल जैन व रेयांश जैन। फर्म पारस महल ज्वेलर्स, विदिशा।